नमस्कार, Ghamasan.com में आपका स्वागत है। मैं अर्जुन राठौर। आज हमारे साथ मौजूद हैं जाने माने आर्टिस्ट, मालवी विधा से जुड़े हुए, मालवी रंगमंच से जुड़े हुए, और सबसे बड़ी बात यह है कि vinod khanna से लेकर कई फिल्मों में काम कर चुके बॉलीवुड में Santosh Joshi ji, जो कि इंदौर में भी इन दिनों कई संस्थाओं से जुड़कर अपने परफॉर्मेंस दे रहे हैं और ख़ासकर मालवी के क्षेत्र में उल्लेखनीय कार्य आप कर रहे हैं। हम उनका स्वागत करते हैं। जोशी जी, मैं ये जानना चाहूँगा कि आपके जीवन के अलग-अलग आयाम रहे हैं। सबसे पहले आपने उस ज़माने में बॉलीवुड में प्रवेश किया, तो वो कैसे हुआ, इसका कुछ बताएंगे आप?
अर्जुन जी, पहले तो आपको भी नमस्कार और हमारे जितने सुनने वाले हैं, जितने भी दर्शक हैं, श्रोता, सभी को बहुत बहुत नमस्कार। अर्जुन जी, हुआ क्या कि बचपन से मुझे एक्टिंग का बड़ा शौक था। जब छोटा था तो मैं लोगों की नकलें उतारता था, अपने रिश्तेदारों की, दोस्तों की, जान पहचान वाले लोगों की। कई बार इस पर मुझे इस कारण से डांट भी पड़ती थी अपने पिताजी की, क्या मजाक उड़ाते रहते हो लोगों का। पर मुझे शौक था, कोई भी आता उसकी नकल उतारता था। धीरे धीरे कॉलेज लेवल में आगे जब मैं आया कॉलेज में तो मैंने मिमिक्री शुरू की। सबसे पहले I started, मैंने अपना करियर जो शुरू किया वो मिमिक्री से शुरू किया। फिर बीच में संयोग ये हुआ कि बॉम्बे में गया, मेरी मदर जो है बॉम्बे की हैं, तो रिश्तेदार मेरे बॉम्बे में काफ़ी हैं। तो वहाँ मैंने परफॉर्म किया एक बार, एक कॉलेज में एक फंक्शन था, वहाँ पर vinod khanna आए थे एज ए चीफ गेस्ट। तो उन्होंने वो मेरा परफॉर्मेंस देखा वहाँ पे, और बड़ा मैं लकी था शायद उस वक्त कि उस वक्त इम्तिहान फिल्म जस्ट शुरू हुई थी, उसका मुहूर्त शॉट ही हुआ था।
जी जी।
तो विनोद जी ने मुझे बुलाया और कहा कि भाई you I seen your performance और तुम बहुत अच्छा करते हो और तुम कल आ जाओ, इम्तिहान पिक्चर शुरू हुई है तो देखें उसमें अगर कुछ होगा। मैं गया फिर वहाँ पर जहाँ डायरेक्टर ने मुझे बुलाया था। वहाँ जाने के बाद जब उन्होंने ऑडिशन लिया करीब 35-40 लड़कों का एक रोल के लिए, उसके लिए, तो उसमें मेरा सिलेक्शन किया उन्होंने।
जी।
मैंने मिमिक्री परफॉर्म किया था। तो उन्होंने मुझे पूछा कि भाई तुम कहाँ से आए हो? मैंने कहा सर मैं तो इंदौर से आया हूँ। तो यहाँ किसने भेजा, आप यहाँ कैसे आ गए ऑडिशन में? मैंने कहा सर vinod khanna जी ने मुझे भेजा था आपको। ओ अच्छा अच्छा, विनोद जी ने आपको भेजा था। तो मुझे लगा ये भूल गए। मैंने दूसरे दिन vinod khanna को ये किस्सा सुनाया। मैंने कहा विनोद जी वो तो भूल भी गए थे कि आपने भेजा। तो आप उनकी स्पोर्ट्समैन स्पिरिट देखिए vinod khanna की, He was happy, वो खुश थे।
जी जी जी।
उन्होंने कहा कि ये तो बड़ी अच्छी बात है, अगर वो भूल गए इसका मतलब आपको मेरे कारण रोल नहीं मिला है।
और बहुत इंपॉर्टेंट रोल था, स्टोरी में रोल था, it was written in the story, स्टोरी में था, इमोशनल सीन्स थे vinod khanna के साथ, बहुत अच्छा रोल।
बिल्कुल। जी।
और BR इशारा एक ज़माने के, आपको पता ही, was a star maker BR इशारा, उसके डायलॉग लिख रहे थे इम्तिहान के।
ji ji.
उन्होंने रश प्रिंट्स में मुझे देखा और मुझे बुलवाया कि भाई वो असित सेन एक है, कॉमेडियन थे पुराने, मोटे से, अरे भाई, उनको कहा कि इसको मेरे पास भेजना, इस लड़के को, मैं इससे कॉमेडी रोल करवाऊंगा।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। <laughs> जी। बिल्कुल
तो उन्होंने मुझे कहा अरे भाई जाओ, दुनिया उनको ढूंढती है, वो तुम्हें ढूंढ रहे हैं। Then I Poona में गया, पूना में शूटिंग चल रही थी, उसमें उन्होंने बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल दिया मुझे उनकी फिल्म में, और 2 दिन के लिए बुलाया था, मुझे 1 महीने तक रोक लिया उन्होंने।
बिल्कुल। जी।
काफ़ी रोल मेरा काफ़ी बढ़ा दिया उन्होंने, मेरे से बहुत खुश थे, बहुत लाइक करते थे।
जी
उनकी 3 फिल्में और मैंने साइन की थी।
जी
इस तरह से एक सिलसिला जो है फिल्मों का एक अच्छी शुरुआत के साथ चल पड़ा।
जी। उसके बाद फिर आपने आगे कैसे क्या हुआ?
अर्जुन जी, कहना चाहिए ये सब मेरे ख्याल से शायद man proposes and God disposes, जो एक कहावत है, हम योजनाएं बहुत बनाते हैं जीवन में, पर मालिक को क्या मंजूर है समझ में नहीं आता।
जी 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 जी। बिल्कुल।
बाजार बंद करो की शूटिंग कंप्लीट हुई और मैं बीमार हो गया, मुझे पैराटाइफाइड हुआ।
जी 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 जी
तो इशारा जी ने मुझे एडमिट करवा दिया नर्सिंग होम में, क्योंकि मैं अकेला था। उसके बाद से मेरी हेल्थ बन नहीं पाई, मुझे इंदौर आना पड़ा। डॉक्टर्स ने कहा कि आप किसी ड्राई प्लेस में रहिए, सूखे प्लेस में, तो आपको यहाँ अस्थमा होने लगा था, मुझे प्रॉब्लम हो गई थी। मैं इंदौर आ गया। यहाँ तो आया तो आकाशवाणी में उसी वक्त पोस्ट निकली थी, मैंने अप्लाई किया तो 2000 एप्लीकेंट्स में से मेरा सिलेक्शन हो गया।
जी।
तो ये सब भाग्य का था कि मैं यहाँ आया और शायद आकाशवाणी की ही, कहते हैं ना, दाल रोटी लिखी थी।
फिर आकाशवाणी में तो आपने पूरा जीवन।
जी हाँ, आकाशवाणी में मैंने पूरी सर्विस की, मैं रिटायर हुआ आकाशवाणी से, मैं रिटायर हुआ।
जी जी जी।
उसके बाद
आकाशवाणी में आप क्या देखते थे?
मैं जब ज्वाइन किया था मैंने, तब मैं नाटक विभाग में एज ए असिस्टेंट प्रोड्यूसर, जिसे प्रोडक्शन असिस्टेंट कहते हैं, उसमें मैंने ज्वाइन किया था।
जी जी जी
तो मैं ड्रामा सेक्शन ही देखता था, ड्रामा की स्क्रिप्ट्स बुलवाना, लिखना, प्रोडक्शन उनका।
जी
फिर मैं अनाउंसर हो गया था बाद में, अपनी इच्छा से अनाउंसर हो गया था, मैं शिफ्ट किया था मैंने अनाउंसर।
जी जी।
तो मैं जब रिटायर हुआ तो मैं अनाउंसर के रूप में ही रिटायर। जी।
नमस्कार दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें और साइड में बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, जिससे घमासान से जुड़ी हर ताज़ा अपडेट्स आप तक सबसे पहले पहुंचे।